नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल और आप सभी का चैनल Sixpackmilestone में। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और दोस्तों 1000 सब्सक्राइब करवा दो दोस्तों। दोस्तों आज का टॉपिक है online versus offline protein supplement. कहाँ से लें, ऑनलाइन स्टोर में से लें या ऑफलाइन में से लें? मेरे हिसाब से दोनों बेटर है। अगर प्राइस की कंपैरिजन की बात करें तो ऑफलाइन में थोड़ा प्राइस ज़्यादा होता है as compare to online. Online आप देखते हो जैसे कि अमेज़ोन है, हेल्थ एक्सपी है, फिर मसल ब्लेज का है, हेल्थ कार्ड है, बहुत सारे, या विट, विटामिन प्लेनेट है, बहुत सारे ऑनलाइन स्टोर है। अगर बात करते हैं कि जेन्युइन सप्लीमेंट, देखिए दोस्तों जेन्युइन सप्लीमेंट आपको दोनों जगह ही मिलेगा। ऐसा ज़रूरी नहीं कि ऑनलाइन में प्राइस कम है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जेन्युइन सप्लीमेंट नहीं मिलता है, ये गलत बात है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऑनलाइन इसीलिए सस्ता होता है, ये बड़े-बड़े सेलर होते हैं। जैसे कि अमेज़ोन पर आप देखते हो क्लाउड टेल कितना बड़ा कितना बड़ा सेलर है अमेज़ोन का, तो वो क्या है कि प्रोडक्ट बल्क में लेते हैं, इसीलिए उनको थोड़ा डिस्काउंट मिलता है, इसीलिए वो प्रोडक्ट को थोड़ा एज़ कंपेयर टू ऑफलाइन के हिसाब से थोड़ा सस्ते में बेचते हैं। तो मेरे हिसाब से ऑनलाइन आप परचेस कर सकते हैं, सेफ़ है, कोई फेक प्रोडक्ट नहीं मिलता। बस आप एक बार थोड़ा सा स्टिकर आप चेक कर लीजिए, इंपोर्टर का स्टिकर चेक कर लीजिए। जैसे कि आपको अल्टीमेट न्यूट्रिशन का प्रो स्टार लेना है तो आप ऑनलाइन इसके इंपोर्टर देख ले इंपोर्टर देख लीजिए कि अल्टीमेट न्यूट्रिशन इन प्रो स्टार का इंपोर्टर इंडिया में कौन है, जैसे कि कार एंटरप्राइज है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि इसका इंपोर्टर कौन है। बहुत सारी ब्रांड है, सबके इंपोर्टर है, या उनकी साइट में जाके कर सकते हो, या ऑप्टिमम न्यूट्रिशन के प्रो स्टार में जाइए, वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन की लिस्ट में जाइए, वहाँ पर देखिए कि ऑथोराइज डीलर कौन है इंडिया का, तो वहाँ अगर उसका स्टिकर है तो भी सही है। और अगर ऑफलाइन भी आप परचेस कर रहे हैं तो भी ज़रूर वहाँ पे देखिए। तो मेरे हिसाब से दोनों सही है। और ऑब्वियसली ऑफलाइन के कंपैरिजन में ऑनलाइन में प्राइस में काफ़ी डिफरेंस होता है, तो आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। दोस्तों अभी के लिए इतना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.